स्ट्रेंट्स अगर अभी तक आप लोगोंने हमारे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्स्राइब करें और पहला एकल को रूट प्लस करें जिसने के हमारे नई नोडिफिकेशन्स आपके पास तक पहुंचते रहे हैं students, हभी तक हम लोगों ने reproduction in flowering plants में बहुत साइट topics study कर लिए है, आज कर वो topic हमारा है, वो development of dicot embryo है, dicot embryo का development after fertilization कैसे होता है, तो embryo के development को, deployed zygote है, deployed zygote से embryo के development को कहा जाता है embryogeny, ठीक है, and the study of embryo is called embryology, तो दो तर्म यहाँ पे आए, embryogeny and embryology, what is embryogeny, the development of the embryo, and what is the embryology, the study of embryo, या study of development of embryo, second thing, who is the father of the Indian embryology, किसने सबसे पहले इसको discover किया है इंडिया में, तो that is scientist P. Maheshwari, P. Maheshwari is the scientist, जिसको हम लोग कहते है, father of Indian embryology, उन्होंने पूरी इसकी study की, तो आज का हमारा topic जो है, वो development of dicot embryo पे है, कि embryo के development कैसे होता है, dicot plants में, और इसको study किया गया था, प्लान, capsula bursa pasteuris, capsula bursa pasteuris, plant में इसको discovery किया गया, इसके बारे बताया गया, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं, अपना lecture, और प्लीज सब्सक्राइब दे चैनल, अगर अभी तक आप लोग ने नहीं किया हैं तो, इस इस दिप्लाइट जैगोट, डिप्लाइट जैगोट कैसे फॉर्म हुआ है, आपको पता होगा, हम लोग ने बात की थी, जब फर्टलाइजेशन में, फर्स्ट मेल गैमीट रियाक्ट विद द अग्सेल, फर्स्ट मेल गैमीट का जब एक्सेल से एक्सेल से फ्यूजन होता है, तो डिप्लाइट जैगोट का फॉर्मेशन होता है, अब ये डिप्लाइट जैगोट आभी कैसे डेवलेट्मेंट करेगा, तो इस्टै बाइस्टेप उंडोग देखते जाएंगे, इसको समझेगा डिप्लेट्स जैगोर्त में एक transverse division होगा कैसा division होगा transverse division होगा transverse जिससे की दो cells का formation होगा transverse division से दो cells पनी जो उपर की और है micro pillar end की दुरब जो है उसको कहते है बेसल सेल या अपर इपी बेसल अपर मीस जो उपर साइड हो, उपर कौन से साइड होगा, माइक्रोपालर इंड की तरफ जो सेल होगी, वो कहलाएगी अपर इपीबेसल सेल, और जो लोवर सेल है, जो नीचे है, तो यह माइक्रोपालर इंड पे हो गया, यह चलेजलिंड पे हो गया, अगर माइक्रोपालर आपको नहीं पता है तो हमारे previous videos को देखें जहां पर हम लोगों ने बात की थी development of female gametophyte की या megasprogenesis की वहां पर आपको मिलेगा कि which part is called micropyl and which part is called chalegelant तो यहां पर दो reasons हुई दो cells का formation हुआ है यह को हम कहते हैं upper epibasal cell दूसरे को कहते हैं lower hypobasal cell next this lower hypobasal cell is directly convert into embryonal cell यानि कि यह जो cell है इस cell में differentiation होगा यानि कि थोड़ा सा structure change होगा थोड़ा सा nutrition यह absorb को तो थिक होगी तो यह convert होगी इस में embryonal cell में lower hypobasal cell directly convert into embryonal cell after the differentiation next upper epibasal cell में क्या होगा it is divide transversely तो यह जो दो cell form हो रही है वो कहां से बन रही है इस वाले cell upper epibasal cell divide transversely to form two cell the one is called vesicular cell other one is called suspensal cell तो यहां पे क्या हो गए यहां पे भी तीन cells हो गए है कौन-कौन सी suspensal cell lower side में embryonal cell और upper side में vesicular cell फिर यहां पे division हुआ ठीक है embryonal cell में क्या हो गया longitudinal division जैसे कि कोई यह ball है suppose that this one यह ball है इस ball पे हमने क्या किया longitudinal division किया तो कितने पार्ट हो गए दो पार्ट हो गए इस इस टो पार्ट ठीकिए तो यहां पर embryonal cell में दो पार्ट हो गए और यह suspensal cell vesicular cell फिर यहां पे embryonal cell में क्या होगा longitudinal division तो यहां पे क्या होगा है longitudinal division LD means longitudinal division किस में हो रहा है एंब्रीनल सेल में फिर यहां पर लॉंगित्युड डिवीजन इसमें एंब्रीनल सेल में कैसे देखिएगा यह सेल ठीक है इस सेल को हमने बीच से डिवाइड किया कती सेल्स बनी, दो सेल्स बनी लाइट ट्रप्ट में और फिर जो दो सेल्स बनी उसको उने ऐसे कर दिया यहां हुआ लॉंगिट्यूडनल ही है पर निक हैं से एड़ पर्पेंडिकुलर अफ दा प्रीवियस बन प्रीवियस जो ने लेक्चर डिवाइट किया था लॉंगिट्यूडनल डिविजन बे उसके पर्पेंडिकुलर में डिविजन हुआ तो टोटल दो लॉंगिट्यूडनल डिविजन हुए है जिसने कि यहां पे चार सेल्स बन गई है यह क्या हो गया इसके साथ में जो सस्पेंसर सेल है सस्पेंसर सेल में होता है ट्रांस्वर्स डिविजन सस्पेंसर सेल में ट्रांस्वर्स डिविजन हुआ और इसने क्या फॉर्म किया सस्पेंसर इस पीजन इस कॉल्ड सस्पेंसर सस्पेंसर तो इसमें 7 to 8 divisions होते हैं यहाँ पर देखेगा 8 cells होगी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो यहाँ पर 8 cells suspensor है और 4 cells quadrant है फिर क्या होगा आपने देखा था 4 ऐसे हो गए थे longitudinal, longitudinal 4 होए हमने बीच से divide कर दिया अब किनो नहीं हो गए 8 तो देखें यहाँ पर embrional octant हो गया octant means number of cells is a quartent means number of cells is 4 तो इसी embrional cell से जो formation हो रहा है यह क्या form हुआ embrional octant ठेक हैं अब क्या होगा अब इस embrional octant में एक peripersonal division हो रहा है तो देकि उसकी peripersonal division होगा तो देकि एक peripersonal division हो गया तो जो बाहर reason है उसको क्या कहेंगे amphithesium amphithesium और जो अंदर है वो क्या हो गया endothesium तो embrional octant में peripersonal division होगा जिससे की बाहर की layers जो peripersonal division होगा होगा amphithesium जो अंदर थी वो endothesium now amphithesium is converted into dermatogen layer वो differentiate कर जाएगा dermatogen layer बनेगा एक चीज़ यहां पर देखिएगा यहां पर अभी तक बात करें 8 cells की 8 suspensor 8 suspensor बट जब पहली क्रेल division हो रहा है तो उसने क्या किया यहां पर number 7 हो रहे नहीं कि one suspensor is also included in the amphithesium region यह इसके अंदर आ गया ठीक है यहां पर इसको कहते है हाइपोफाईसिस तो हाइपोफाईसिस क्या हुआ the cell of suspensor which includes in the embryonal structure जो embryo के अंदर आ गया है वो ससकोफाईसिस तो यहां पर outermost amphithesium innermost endothesium amphithesium differentiate कर गया किसमे dermatogen ear में जो कि epidermis form करेगा और endothesium जो है वो differentiate किसमे करेगा यह देखे पूरा cellular mass बन गया यह आपका dermatogen है यह जो portion है that is endothesium से form हुआ जो बहाँ की covering है वो कहलाएगी peribulum peribulum और अंदर जो है वो कहलाएगा pleerome तो endothesium is differentiated into two parts the one is called peribulum the other one is called pleerome दोनों का function है पेरी ब्लम से form होगा cortex और pleerome से क्या form होगा VB वेस्कुलर बंदल्स जैलम फ्लुएं तो जब भी आप कभी प्लांट का structure अगर कट कर रहे हैं चाहे वो root हो चाहे शूट हो या different leaf का part अगर हो तो सबसे बाहर क्या होती है endothesium तो आपने क्या देखा this is vesicular cell ये तो same ही है चाहे ये हो चाहे ये हो सब vesicular cells ही है ठीक है suspensor dermatogen layer peribla यानि कि एक complete embryo का formation हो रहा है और this embryo is finally differentiated into this structure ये जो है ये directly convert किसमें होगा इस structure में इसमें की vesicular है इसे suspensor two cotylidans क्योंकि dicot plant है तो यहाँ पे दो cotylidans होगे और ये radical और plimule radical से हमेशा root का formation होगा plimule से shoot का formation होगा तो जब भी कभी अगर कोई seed देखा हो जिसे कि ये seed है इस seed को जब आख open करेंगे अगर ये germinate कर रहा है this is two cotylidans ठीक है दो cotylidans होगा है यहाँ पे ऐसे germination मने करता है यह और यह यहाँ पे दो leaves होते हैं ठीक है तो radical से root का formation होगा और primule से shoot का formation होगा तो final diacode का development होगा तो यह formation होगा two cotylidans का formation होगा limbule का formation होगा radicals का formation होगा तो this is just about the development of dicot embryo almost similar monocot embryo के थूँ होगा monocot भी इसी के similar होगा बस वहाँ पे क्या होगा कि यह जो डो डाइक कोड़ेंस हैं वहाँ पे क्या होगा एक क्या होगा तो this is the coming long time question in the your graduation examinations or the postgraduate examinations write a detailed note on the dicot embryo development this is about all the important facts of dicot embryo तो अगर आपको यह समझ में आई है आपको lecture अच्छा लगा है तो subscribe करिए हमारे चैनल को जिससे की बहुत सारे जो नए वीडियोस हैं आपको मिलेंगे इस चैनल के माद्यम से बेल आइकन को प्रेस करिएगा कि जैसे ही मैं अपना वीडियो अप्लोड करूँ आपके पास में टिपिशन चले जाए और like, share, comment करना मत भूलिए जिससे की यह जो lecture है वो दूसरे लोगों के पास भी जो की नहीं जो की इसकी त्यारी कर रहे है उनके पास भी पहुंस सके Thank you very much